तो दोस्तो आज की वीडियों हम बात करेंगे अर्नी का मोंटाना डाइलुसन के बारे में अब बात करेंगे इसके फायदे के बारे में साइड रिफेट क्या है कैसे लेना है तो सारी जान करी दूँगा तो वीडियो जो है शुरू से लेगा एंट तक जरूर देखिएगा तो दोस्तो अर्णी का मोंडाना डाइलियूसन या फिर आप इसको ड्रॉब बोल सकते हो तो ये एक होमोबितिक मेडिसिन है और इसको बहुत सारी कमपनिया बनाती है जैसे के देखिए दोस्तो SBL हो गई, डॉक्टर रैकबेग हो गई, डॉक्टर विलमेर हो गई, बीजेन हो गई बहुत सारी कमपनियों के मेडिसिन आती है तो भाई, किसी भी कमपनिय के दर ले सकते हो कोई भी प्रॉलम वाली बात नहीं है और ये अगर हम मेडिसिन के बात करें तो काफी जो है पापुलर मेडिसिन है तो दोस्तो अगर हम बात कर लेते इसके फाइदे के बारे में तो देखिए इंग्रियंट के बारे में बात करें तो में इसमें अरनी का जो है भाई मोंटाना ही होता है में इंग्रियंट है इसका अब जैसे कि यूज और फाइदे के बारे में बात करें तो सबसे अच्छी बात है कि इसके बहुत सारे फाइद ब्लड जो है आपका, ब्लड क्लॉट हो गया, ब्लड क्लॉट होगा तो तर नीला नीला दिखेगा, तो घबराने वाली बात नहीं है, तो उस कंडिशन में इसको लीजिए, तो ब्लड क्लॉटिंग जो है, उदर से चली जाती है, तो चोट है, कोई अंदरूनी चोट लग ले सकते हैं कोई चोड्ल लग जाती है उसमें ले सकते हैं इसके लाबा अगर जोडों में दर्द बगेरा होता है जोडों में स्वैलिंग बगेरा आ जाती है तो उसमें ले सकते हैं या फिर लंबर पेन है या फिर कमर में दर्द होता है कई बार देखा है अब देखे ऐसा भी होता है जिसका बेटे-बेटे बहुत काम है लंबे समय तक बेठे रहते हैं या फिर कोई ड्राइवर बगेरा है लंबे समय तक गाड़ी बगेरा चलाते हैं तो कमर में भई प्रॉलम तो होना तैय है एक समय के बाद तो ऐसा कुछ भी है तो वो भी इसको ले सकते हैं उनको बहुत अच्छा फायदा इसका देखने को मिलेगा अब इसका अलाबह देखें बर्निंग सेंसेशन होता है अब बर्निंग सेंसेशन देखें दर पर कहीं पर भी हो सकता है यह कान में हो सकता है और इसका अलाबह किसी भी हिस्से में अगर आपको जलन टाइप होती है या सोयलिंग बगेरा आती है तो उसमें ले सकते हैं, इसके अलावा कई बार आखों में दर्द होता है, आखों में जलन टाइब होती है, दर्द टाइब होता है, ऐसा कुछ भी होता है, ऐसा कुछ भी होता है, तो उसमें भी ले सकते हैं, इसके अलावा गले में कोई प्रॉलम है, गले में भी देखा होगा आपने पहले बता दिये कि body में कहीं पर भी जलन जैसा लगता है आपको किसी भिस्से में तो आप इसको एक बाल लेकर देखिए अब इसके लावे देखिए खासी बगेरा है आपको तो खासी में भी फायदा करती है medicine गाउड की परिसानी है यूरिक आसिड बढ़ गया है आप गाउड में फिर क्या होगा कि आपकी जोडों में देखिए वह होगा जलन होगी इंफ्लामेशन होगा जो भी आपके जोड बगेरा है तो गाउड जैसे भीमारी में ले सकते हैं फीवर में भी फायदा करती है इसके अलावा जो लोग स्पोर्ट्स खेलते हैं वो ले सकते हैं अब स्पोर्ट्स खेलेंगे तो देखिए इंजुरी तो तय है इंजुरी तो होना ही होना है इस परकार से ले सकते हैं तो देखिए जैसे का अंदुरी जो इंजुरी होती है तो भाई ये थे इसके में फायदे जो मैंने बता दिये इन सारी कंडिसन में आप इसको ले सकते हो अब बात कर लेते हैं डोस के बारे में तो देखे इधर आपको 30 CH में लेना है 30 potency में लेना है अब भाई इसके जो है आपको 30 potency में लेने है और बो भी आधे कबसे भी कम पानी में लेना है और लेना है दो से चार बार ज्यादा प्रॉल्म है तो ज्यादा प्रॉल्म नहीं तो दो बा ले सकते हैं कई लोगों में देखा कि बहुत ही ज़्यादा समस्या होती है तो फिर उनको 3-5 drop से साइध फायदा ना भी लें तो कुछ दिन तक आप ऐसा कर सकते हैं कि 10-15 drop ले सकते हैं कुछ दिनों तक तीन से चार देनों तक अब जैसे ही आपको आराम मिल जाता है तो फिर से जो है आप 3-5 drop पे आ जाएं तो 10-15 drop तक भी कर सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉल्म है जल्दी आराम चाहिए तो इस प्रकार से लीजिए 2-4 बार लीजिए जैसे हम बताये के दिख कोन-कोन ले सकते हैं तो सब ल martin ले सकते हैं अगर बच्च्रह बड़ा है तो फिर haft भी हो जाया तो आप बच्चों को जो है दे सकते हैं करीब 2-3 drop दे सकते हैं लेकिं बच्चा दे 6 साल से छोटा नहीं होना मिलना है छे साल से बड़ा है तो आप उसको जो है दो से तीन ड्रॉप एक दिन में तीन से चार बार चला सकते हैं थोड़े से पानी के साथ या फिर एक चमच पानी के साथ दे सकते हैं अब देखें साइड़ इसका कुछ भी नहीं है बिल्कुल ले सकते हो और इधर कोई दूसरी मेडिसिन पहले से ले रहे हैं तो बो भी आप लेते रही है बिल्कुल बंद करने की ज़रूत नहीं चाहाब अलपतिक में हो या फ्रायर पतिक में हो अब साधी साथ जो है अगर आ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो फिर में लेंगे नेक्स्ट वीडियो में जब तक आप देखते रहे हैं और बने रही है आपके अपनी चैनल में नॉलेज फोर केयर